Hi everyone, welcome back to Shalini classes. First of all good evening to everyone. आ जाइए फ्रेंड्स, बज रहे हैं शाम के छः। यहाँ पर आज मैं क्लास आपकी एक अनशेड्यूल्ड टाइम पर लगा रही हूँ, लेकिन मैंने आपको टेलीग्राम पर अपडेट कर दिया था कि यहाँ पर क्लास आपकी होगी। मुझे वक्त नहीं मिल पाया, मैं आपके एग्ज़ाम के टाइम है, मैं बहुत मेहनत इस वक्त कर रही हूँ, काफ़ी स्ट्रगल मेरे लिए आपके एग्ज़ाम से ज़्यादा हो गया है, हेक्टिक है बहुत ज़्यादा। मैं हर चीज़ फ़िलहाल नहीं शेयर कर सकती हूँ, बट ये है कि आपके एग्ज़ाम ना होते तो मैं क्लासेस पंद्रह दिन के लिए बंद कर देती, मैं इतना ज़्यादा पजल्ड हूँ। बट मैं कोशिश पूरी कर रही हूँ कि आपको चीज़ें मिल जाएँ और जो भी चीज़ें हैं पेपर एटलीस्ट है वो पूरा करवाना चाहती हूँ कि करवा, यही मोटिव से बना रही हूँ वीडियो। चलो फ्रेंड्स फिर स्टार्ट करते हैं, बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। आप जो है Shalini Classes, मैं हूँ शालिनी, सभी का स्वागत है। कोई प्रॉब्लम होती, कोई दिक्कत हो तो कमेंट में बता दो, मैं रात में भर देख के रिप्लाई ज़रूर कर दूँगी। I hope so कि मेरी बात को आप ज़रूर समझेंगे। बस कुछ दिनों की बात है, मैं कोशिश करेंगे कि सब कुछ सही हो जाए एग्ज़ाम से पहले, यही मेरी एक आशा है। देखते हैं क्या होता है। आप जुड़े हो मेरे साथ, कोई दिक्कत होती तो बताना, मैं जितना होगा उतना सोल्यूशन दूंगी। आज मैं यहाँ पे आपके लिए ना जो 2022 का लेटेस्ट पेपर है वो हिंदी का लेकर आई हूँ कि मैंने इसको नहीं करवाया अभी तक, तो वो मैं आपका लेटेस्ट वाला करवाऊँ ताकि आपको तत्काल वाला और ज़्यादा क्लियर है। पीछे वाला अगर एक दो नहीं भी हो पाएंगे तो चलेगा, क्योंकि हमने इतना पढ़ लिया है कि वो कर ले जाएंगे, ठीक है। तो ये आपका हिंदी का पेपर है, सातवां पेपर, षष्ठम पेपर है आपका, ठीक है। मतलब सातवां नहीं छठा पेपर है, ठीक है। अब देखो कोई दिक्कत होगी तो बताना। वस्तु निष्पक्ष पे फटाफट आओ करते हैं। पढ़िए प्रश्न को आप लोग, क्या लिखा है। अंतस्थ व्यंजन की संख्या कितनी होती है, तो हम जानते हैं व्यंजनों के प्रकार को हमने ऑलरेडी पढ़ रखा है। अंतस्थ व्यंजन की संख्या जो हमसे पूछ रहा है, दो होते हैं, तीन होते हैं, चार होते हैं, छः होते हैं। आंसर करिए फटाफट सभी लोग, क्या होगा। तो हम जानते हैं फ्रेंड्स चार होते हैं, ऊष्म व्यंजन भी चार होते हैं, अंतस्थ व्यंजन भी चार होते हैं। तो ऐसा कोई प्रश्न अगर बनता है तो आप ज़रूर टिक कर लीजिएगा। कौन कौन से होते हैं वो भी आपको ज़रूर पता होना चाहिए। तो आपके पहले में जो है तीसरा ऑप्शन जिन्होंने बताया उनको मिलते हैं एक नंबर बहुत आसानी से। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं और चलते हैं आज के दूसरे प्रश्न पे। स्पर्श व्यंजन की संख्या कितनी होती है? स्पर्श व्यंजन की संख्या चौबीस होती है, पच्चीस होती है, तैंतीस होती है, इक्यावन है। आप सभी जानते हैं स्पर्श व्यंजन वो होता है जैसे व्यंजन का उच्चारण करते समय हमारे मुख के ताल विभिन्न भागों को जीभ मुंह के जितने जीवा के अंदर होते हैं मुंह के अंदर उनको छूते हुए बाहर निकलती है। और इनका जो क्रम होता है वो कह सकते हैं कि का वर्ग से लेकर माँ वर्ग के बीच में होता है। तो इनकी संख्या कितनी है, बहुत बार आपको बताया और आप लोगों को पता होगा, गलत तो आप नहीं करेंगे उम्मीद है मुझे, क्योंकि मेरे बच्चे मेरे द्वारा पढ़ाए गए काफ़ी स्मार्ट और तेज़ भी हैं, ठीक है। तो आप कर लेंगे, मुझे उम्मीद तो बहुत है आपसे। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा स्पर्श व्यंजन की संख्या है वो पच्चीस है, टोटल कितनी है पच्चीस है, ध्यान रखिएगा। आपके दूसरे में दूसरा क्वेश्चन सही होगा और मिलते हैं आपको दो नंबर। आगे बढ़िए, नेक्स्ट देखिए यहाँ पर है निम्न में से कौन महाप्राण नहीं, कोई एक है तो महाप्राण नहीं है। तो आप इसका राइट आंसर क्या बता सकते हैं, फटाफट आंसर करिए सभी लोग कि क्या है। का नहीं है, घा नहीं है, ठा नहीं है, फा नहीं है। आंसर करिए इसमें से कोई एक ऐसा है जो महाप्राण नहीं है। दो चीज़ें होती हैं, एक अल्प प्राण एक महाप्राण, क्या नहीं है।
बताइए क्या नहीं, निम्न में से कौन महाप्राण नहीं है? आपको आंसर बताना है, राइट आंसर क्या होगा। तो महाप्राण अल्प प्राण क्या होता है पहले वो पता होना चाहिए। तो मैं तो महाप्राण बता रही हूँ, अल्प प्राण आप सभी मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे आज के अल्प प्राण होता क्या। महाप्राण हर एक वर्ग का, पांच वर्ग होते हैं तो हर एक वर्ग का दूसरा और चौथा जो होता है वो महाप्राण होता है। अब अल्प प्राण क्या होता है वो आप मुझे बताएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जब कहा जा रहा परिभाषा ही है कि हर वर्ग का दूसरा और चौथा वर्ण जो होता है वो महाप्राण होता है, तो का तो पहला ही है, तो का ही यहाँ पर नहीं है, बाकी सभी तीनों हैं। तो यहाँ पर ध्यान रखना कि तीसरे का पहला ऑप्शन आपका सही होगा। मिलते हैं आपको एक नंबर और टोटल हो गए आपके तीन नंबर। आगे बढ़िए, चौथा, कृष्ण शब्द का विलोम है। यहाँ पर कृष्ण शब्द दिया, इसका विलोम क्या होगा? दृढ़ होगा, कठोर होगा, स्थूल होगा, मजबूत होगा। बताइए राइट आंसर क्या होगा। फोर्थ में आप किसको सही चूज कर रहे हैं, क्या परफेक्ट है? कृष्ण शब्द का अर्थ है। तो फ्रेंड्स एक बात आपको बताना चाहती हूँ, कभी-कभी ऐसा होता है कि पीएनपी के द्वारा भी क्वेश्चंस गलत बना दी, जैसे ये आपका गलत नहीं है, एक प्रकार से नहीं भी एक प्रकार से है भी। कैसे गलत है वो बताती हूँ बाद में। पहले कृष्ण शब्द का मतलब बताओ। कृष्ण शब्द का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है पतला। क्या होता है? दुबला पतला, ठीक है। अब जब इसका मतलब पतला है तो इसका विलोम हट्टा कट्टा, मजबूत, दृढ़, यही सब होगा। तो आप इसके एक ऑप्शन में देख सकते हो कि आपको दृढ़ भी दिया, कठोर भी दिया, स्थूल भी दिया, मजबूत भी दिया, चारों ऑप्शन आपको एक साथ दे दिया और विलोम भी पूछ लिया है। अब हम इसमें क्या ही टिक कर सकते हैं, तो इसके लिए कोई ऑप्शन आपके पास नहीं। फिर आप उस वक्त अगर कोई ऐसा प्रश्न आता है तो आप टिक कर लीजिएगा, क्योंकि कृष्ण का मतलब दुबला पतला होता है, ठीक है। कृष्ण का मतलब दुबला पतला है, तो उसका अपोजिट जो है हष्ट पुष्ट, तंदुरुस्त, मजबूत, ऐसा ही होगा। तो यहाँ पर ये मेनली आप अगर देखेंगे, इसके बारे में सर्च करेंगे तो आपको स्थूल या हष्ट पुष्ट ही मिलेगा, दृढ़ मिल रहा है। तो यहाँ पर सारे ऑप्शन सही हैं, ठीक है। ज़रा एक बार आप लोग सीरीज़ में क्रॉस चेक करके बताइएगा कि सीरीज़ में इसका आंसर क्या टिक किया गया है। आइए नेक्स्ट देखते हैं, पांचवा देखते हैं। निम्न में से भाषाई कौशल नहीं है कोई, इसमें एक ऐसा है जो भाषा का कौशल नहीं है। लेखन, गद्य, पठन, वाचन। हम जानते हैं कि चार भाषा के कौशल होते हैं जिनको नाम है सुबोपाली, सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना। तो इसमें से कौन एक ऐसा नहीं है, भाषाई कौशल में नहीं आ रहा है। तो आपको पता होना चाहिए कि गद्य इसमें नहीं है, बाकी तीन चीज़ें इसमें इन्वॉल्व होंगी। आगे चलिए फ्रेंड्स, आपके जो अब बहुविकल्पी हैं पाँच के पाँच हो गए हमारे डन। अब आगे बढ़ेंगे अतिलघुत्तरी पे। थोड़ा तेज़ मैं करवा रही हूँ क्योंकि थोड़ा सा हो रहा है काम, और काम इस सेंस में है कि वो काट कटाई छटाई का काम चल रहा है, मशीन बहुत तेज़ है, मैंने मतलब ब्रेक हुआ है इसलिए मैंने रिकॉर्ड करने की कोशिश कर रही हूँ कि चीज़ें आपको दे पाऊँ और जितनी कोशिश कर पाऊँ उतना कर पाऊँ, वरना तीन दिन बाद से दूसरा काम चालू हो जाएगा तो उसमें और हेक्टिक मेरे साथ। चलिए फिलहाल आइए देखते हैं यहाँ पर क्या चीज़ें हैं। तो ये आपके लघुत्तरी का छठा प्रश्न है। ह्रस्व स्वर किसे कहते हैं, ह्रस्व स्वर किसे कहते हैं, दीर्घ स्वर किसे कहते हैं, प्लुत स्वर किसे कहते हैं, संयुक्त स्वर किसे कहते हैं, संयुक्त व्यंजन किसे कहते हैं, ठीक है, संयुक्ताक्षर किसे कहते हैं। ऐसे कई सारे प्रश्न आपको छोटे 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 आएंगे जो आपको करने होंगे। तो ह्रस्व स्वर किसे कहते हैं, तो आप बता सकते हैं कि जिन स्वरों के उच्चारण में कम से कम समय लगता है या कह सकते हैं कि एक मात्रा का समय लगता है, उन्हें हम ह्रस्व स्वर कहते हैं। और इनकी संख्या चार होती, छोटा छोटी छोटा ऊ, इन्हें हम मूल स्वर के नाम से भी जानते हैं। आपको एक नंबर बहुत आसानी से मिल जाएगा, जो कि बहुत अच्छी डेफिनेशन है। आगे बढ़िए दूसरा, सुधा और पंकज शब्द का अर्थ लिखना है। आपको श्रुति संबंधार्थक शब्द आपने पढ़ा है और आपने और भी शब्दों के बारे में देखा है, तो आपको वर्ड मीनिंग भी आपके इस सेक्शन में और संस्कृत में आती है। तो सुधा का मतलब, सुधा का मतलब शुद्ध, अमृत, कल्याण, पीयूष, ये सब होता है। व्योम, पंकज का मतलब कमल का फूल होता है। और भी आप लिख सकते हैं, इसमें ये नहीं लिखा है कि एक लिखिए, दो लिखिए, तीन लिखिए, तो आप इसको लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, आपको एक नंबर आसानी से मिल जाएगा। आइए फ्रेंड्स इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। आज मैंने आपको क्लासेस बाई शालिनी, जो मेरा नया चैनल है, जिनको नहीं पता है सुन लें, उसका लिंक आपको कमेंट बॉक्स में मिलेगा और टेलीग्राम पर भी दिया गया, या तो आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हो क्लासेस बाय शालिनी। वहाँ पर मैंने आज आपको एक टिप्स वाली वीडियोस बनाकर दी थी कि आपको कैसे एग्जाम की तैयारी करनी है। तो आपने जिन लोगों ने नहीं देखा है वीडियो ज़रूर देख लेंगे, काफ़ी हेल्पफुल होगा आपके लिए। उसमें मैंने छः सात मिनट लिया और काफ़ी बहुत अच्छी बहुमूल्य बातें आपको बताई है। तो फ्रेंड्स उसका लिंक आपको मिल जाएगा, टेलीग्राम पर भी दिया गया है, आप वो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए जिन्हें नहीं पता, और वहाँ पर भी काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ मिलेगी और काफ़ी कुछ वहाँ पर भी दिया जाता है। आगे बढ़ते इसी के साथ चलते हैं, देखते हैं एट्थ क्वेश्चन। कारक किसे कहते हैं, कर्ता कारक का चिन्ह बताना है। तो हम सभी जानते हैं कि वाक्य में वह संज्ञा या सर्वनाम का पद जो क्रिया करने वाले का बोध करवाता है उसे हम कर्ता कारक कहते हैं। तो कर्ता कारक का जो चिन्ह है वो ने के लिए, परसर्ग ने, ठीक है। तो वाक्य में जो संज्ञा प्रदान होता है, संज्ञा जो संज्ञा सर्वनाम में जो कर्ता होता है वो हमारा कर्ता कारक कहलाता है, ठीक है। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। तो ये तो पूरी कर्ता कारक की डेफिनेशन हो गई, कारक की डेफिनेशन तो यहाँ से गायब ही हो गई है। तो आप कारक की डेफिनेशन बहुत अच्छी बता सकते हैं। चलिए ये आप लोग टास्क में जरा बताइएगा कि कारक की परिभाषा क्या होती है। मैंने कर्ता कारक क्या होता है वो बता दिया और कर्ता कारक का चिन्ह बता दिया। कारक किसे कहते हैं वो आज आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, और अल्प प्राण किसे कहते हैं वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। दो टास्क मैंने अभी तक आपको आज कमेंट बॉक्स में करने के लिए दिया है। नेक्स्ट देखिए, अभिव्यक्ति के साधनों के नाम। अभिव्यक्ति का मतलब होता है कि अपने मन के भाव और विचार को दूसरे वाले के सामने प्रकट करना, ले जाकर रखना। आप अपनी बातों को, अपनी भावनाओं को, अपनी सोच को रख सकते हैं। तो बहुत सारे तरीके होते हैं जिनके द्वारा हम ऐसा कार्य कर सकते हैं। तो पहला है पत्र लिख दो। पत्र लिख के पत्र लेखन जो पहले के टाइम से चला आ रहा सिस्टम था, अभी बीच में थोड़ा गड़बड़ा सा हो गया, लेकिन हम पत्र के द्वारा अपनी बातों को कन्वे करते हैं दूसरे लोगों को, चार पांच लोगों को, और बताते हैं। निबंध लेखन होता है, इससे बहुत सारे लोग पढ़ते हैं, वाद विवाद होता रहता है, उसमें भी काफ़ी लोग एक दूसरे के एक टॉपिक पे कई सारे लोग चर्चा मंत्रणा करते हैं। नाटक लेखन है, बहुत सारे उपन्यास है, बहुत सारी चीज़ें हैं जिनके द्वारा हम अपने भाव और विचारों को अभिव्यक्त कर सकते हैं, और हम विभिन्न साधनों का प्रयोग करके ऐसा करते चले आ रहे हैं। आगे बढ़िए, नाइन्थ क्वेश्चन हो गया। टेंथ की बारी है। टेंथ कह रहा है कि विराम चिन्ह क्या होता है, उससे क्या आशय आप क्या समझते हैं। बहुत अच्छा प्रश्न, आप डीएलएड 2022 में पूछा गया प्रश्न है, आप 23 में एग्जाम एग्जाम खुद देंगे, आपको एक आइडिया ये लगेगा कि पेपर बहुत बेहतरीन आएगा और बहुत अच्छा कर ले जाएंगे आप। तो विराम चिन्ह की बात करते हैं तो भाषा के लिखित रूप में उक्त ठहरने के स्थान, उक्त ठहरने के लिए स्थान पर हम जिन निश्चित संकेतों का प्रयोग करके रुकते हैं उन्हें हम विराम चिन्ह कहते हैं। जैसे आप कहीं घूमने जा रहे हैं, कहीं रुकना है किसी का, तो कोई ना कोई पर्पज़ या काम होना चाहिए। तो वैसे हम किसी भी भाषा, लिखित भाषा के में हम लिख रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, तो वहाँ पर हम ठहरने के लिए जिन चिन्हों का प्रयोग करते हैं वो हमारे विराम चिन्ह कहलाते हैं।
तो ये ध्यान रखना। आप इसमें कुछ एग्जांपल्स भी डाल सकते हैं, ठीक है, मैंने फिलहाल नहीं डाला, लेकिन आप ऐड कर सकते हैं तो अच्छा रहेगा, चार चांद और लग जाएगा आपके आंसर में, पढ़ने में भी अच्छा लगेगा, नंबर आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट इलेवेंथ है कि मांटेसरी विधि का प्रयोग कब किया जाता है। तो मांटेसरी विधि मैडम मारिया मारिया मांटेसरी जी की है। ये शिक्षा पद्धति बच्चों के लिए बहुत लाभकारी होती है, खासकर विकलांग बच्चों के लिए भी बहुत अच्छी होती है। शिक्षा की एक ऐसी प्रणाली है जो औपचारिक शिक्षण विधि का प्रयोग करने के बजाय प्राकृतिक रुचियों, गतिविधियों का विशेष, इन्होंने जो औपचारिक चीज़ें हैं कि प्रॉपर बैठो, पढ़ो, इतना ही करो, ये करो, इन सब चीज़ों से दूर रख के, रूल रेगुलेशन को साइड करके जो प्राकृतिक चीज़ें हैं जो नेचर में, नेचर में अवेलेबल है, नेचर के इर्द गिर्द नाच रही हैं, उनके साथ जोड़कर पढ़ाने का, सिखाने का प्रयास किया है, विकसित करने का प्रयास करती हैं। ये मांटेसरी कक्षा व्यवहारिक, क्रियाशील शिक्षण और वास्तविक दुनिया के कौशल को विकसित करने में महत्व देती। मतलब कि ये ऐसे कि ऐसी पद्धति है जहाँ पर आपको इतनी बारीकी से चीज़ें सिखाई जाती हैं, बताई जाती हैं, जहाँ पर आप बहुत अच्छा सीख सकते हैं, काम कर सकते हैं और आपके हर एक विषय पे, हर एक पहलू में काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। आपको क्रियाशील बनाता है, आपको व्यवहारिक चीज़ें भी सिखाता है जो देश दुनिया के कौशलों से संबंधित होती हैं, जहाँ पर आप सीखते हैं और अपनी जो है लगातार ग्रोथ करते रहते हैं। आपके फ्रेंड्स अति लघुत्तरी के जो सेक्शन थे वो भी हो गए ओवर। मैं वक्त आपका नहीं लेना चाहती हूँ, मैं 10 से 15 मिनट की क्लास बनाऊंगी। मैं बिल्कुल फ्री नहीं हूँ फ्रेंड्स, मेरा 15 जुलाई तक काम फंसा हुआ है, लेकिन अब मैं क्या ही कहूँ, तो मैं कोशिश करूँगी कि 10-10 15-15 मिनट की वीडियोस आपको दूँ, जो 22 के पेपर है वो सारे सब्जेक्ट के करवाऊँ, ताकि कोई भी बच्चा जो Shalini Classes में आया हुआ उसके बैक ना लगे, वो अच्छे से नंबर, बढ़िया बढ़िया नंबर लेके आए, ठीक है। चलिए, I wish कि बढ़िया होगा। अब बात कर लेते हैं 2 नंबर के क्वेश्चंस की। सबसे बड़ा क्वेश्चन है शिरोरेखा किसे कहते हैं, दो उदाहरण देते हुए समझाइए। तो फ्रेंड्स देखिए, शिरोरेखा क्या होती है, ऊपर की जो लाइन होती है, पाई होती है, उसको हम शिरोरेखा कहते हैं। तो देवनागरी लिपि में वर्ण के ऊपर लगाई जाने वाली जो रेखा होती है उसको हम शिरोरेखा कहते हैं, या ऊपरी रेखा कहते हैं, पड़ी पाई कहते हैं, या शीर्ष रेखा कहते हैं। अब उदाहरण देना है तो आप राम का नाम लिख दीजिए, राम हो गया, और कृष्णा लिख दीजिए, ठीक है। तो आपका यहाँ पर पाई हो गया। तो आप ऐसे जो है आराम से लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। चलिए आइए फ्रेंड्स इसी के साथ देखते हैं तेरहवां प्रश्न है, लेखन शिक्षण के महत्व को स्पष्ट करिए कि महत्व में क्या चीज़ें आएंगी। तो पहला पॉइंट ये है कि सोचने और निरीक्षण करने के उपरांत भावों को क्रमबद्धता रूप से प्रकट करने कर सकेंगे। जब आप कोई चीज़ पढ़ते हैं और आपको एक स्टेप बाय स्टेप नहीं मिलता है तो फिर हमें कंफ्यूज आते हैं कि अरे ये सेक्शन तो वहाँ पर होना चाहिए था, यहाँ पर कैसे। तो लेखन शिक्षण से पढ़ने में हमें उनके भावों को जब हम पढ़ते हैं तब हमें लगता है कि नहीं ये पैराग्राफ तो उधर होना चाहिए था। तो क्रमबद्धता का जो एक सेक्शन है वो आपको समझ में आता है। सुपाठ लेख लिख सके, इससे क्या होगा कि हम भी उसी तरीके से एकदम हूबहू अच्छा सा पाठ लेख लिख सकें आगे चल के। शुद्ध शब्दों की वर्तनी हमारी एक अच्छी सी खुद की डिक्शनरी भी तैयार होती है। ध्वनि, ध्वनि समूह, शब्द, मुहावरे का भी हमें बहुत अच्छा ज्ञान होता है। तो आप ऐसे बहुत सारे महत्वपूर्ण पॉइंट्स हैं जो लिख सकते हैं और आप खुद से भी लिख सकते हैं। It can't be necessary to write that point.
आगे बढ़िए, फोर्टीन्थ आइए, यहाँ पर है श्रुतलेख का अर्थ और महत्व बताइए। श्रुतलेख का अर्थ क्या होता है और महत्व क्या होता है, तो आइए जानते हैं। इसका आंसर आप लिख सकते हैं। श्रुतलेख का अर्थ है सुने हुए लेख को लिखना। सुने हुए जो कानों में आपके ध्वनि सुनाई देती है, जैसे हरे कृष्णा हरे रामा हरे रामा रामा रामा, जो भी आपको सुनाई देता है तो वो आपको उसको लिखना, सुनकर लिखना, ठीक है। श्रुत का अर्थ होता है सुना हुआ, और इस विधि में एक व्यक्ति बोलता है, दूसरा व्यक्ति उसे सुनता है, फिर उसे लिखता है। तो विद्यालय में श्रुत लेख का काफ़ी यूज़ किया जाता है, जिससे हमारी वर्तनी भी शुद्ध होती है और हमें उच्चारण करने का भी ज्ञान बहुत अच्छे तरीके से होता है। तो ये एक ये श्रुत लेखन की विधि और मतलब उनका लाभ है। ऊष्म व्यंजन किसे कहते हैं, उनके नाम लिखिए। तो जिन व्यंजन ये चार होती हैं, इनकी संख्या शाखा शाखा। इन चार वर्णों के उच्चारण में मुख विशेष से हवा बहुत गर्म प्रकार की निकलती है जब इनका उच्चारण होता है, इसीलिए इनको ऊष्म व्यंजन कहते हैं। जब ये जलते हैं ना तो ये गर्म गर्म हवा आपको हवाएं निकालते हैं और इनकी संख्या चार होती है। आगे बढ़िए, देवनागरी लिपि की विशेषताओं का उल्लेख करिए, जो कि आपका सोलहवां प्रश्न है आपका। तो देवनागरी लिपि का विकास ब्राह्मी लिपि से हुआ। ये एक ध्वन्यात्मक लिपि जहाँ पर ध्वनि जो है सुनाई देती है हमें। यह लिपि भाषा के अंतर्गत आने वाले अधिक से अधिक चिन्हों में संपन्न है। इनका अपना पर्टिकुलर चिन्ह होता है, सबका प्रतीक अलग अलग होता है। यह लिपि समस्त प्राचीन भारतीय संस्कृत जितनी भी भाषाएं हैं, संस्कृत, पाली, प्रकृति, अपभ्रंश की भी लिपि रही है। फिर आगे चलकर और बढ़ी, फिर बाद में ब्राह्मी लिपि का नाम आया। जो लिपि चिन्ह जिस ध्वनि का घोतक होता है उसका नाम है, जैसे आ लिखा है तो आ ही लिखा जाएगा। कोई एक चिन्ह या वर्ण के लिए दो तीन लिपियाँ नहीं हैं। आपको एक का है का लिखा है तो का ही होगा। जो लिपि है ध्वनि निकल रही खा लिखा है तो खा ही होगा। तो यही इनके जो चिन्ह है और प्रतीक है ये सही है। और ये बाएं से दाएं लिखी जाती है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। हमें हमें इसमें बार बार कलम को नहीं उठाना पड़ता है, हम कम समय में ज़्यादा अच्छा लिख पाते हैं, ज़्यादा शब्दों को भी लिख पाते हैं। ऐसा हम कई पॉइंट लिख सकते हैं। विलोम शब्द, तुकांत शब्द और समानार्थी शब्द क्या होता है, आइए जानते हैं। जो शब्द एक दूसरे का विपरीत अर्थ बताते हैं उन्हें विलोम शब्द या विपरीतार्थक शब्द कहते हैं। सफल का असफल, आगे का पीछे, ऊपर का नीचे। बहुत अच्छी परिभाषा और बहुत अच्छा मैंने लिया भी है। फिर आपके पास समानार्थी शब्द क्या होते हैं, जो सब समान अर्थ बताते हैं उन्हें समानार्थी या पर्यायवाची शब्द कहते हैं। खुशी का दुख होता है, हर खुशी का खुशी शब्द का पर्यायवाची हर्ष होता है, आनंद होता है और प्रसन्नता होता है। नेक्स्ट, तुकांत शब्द क्या होते हैं? तुकांत शब्द दो ऐसे शब्दों को कहा जाता है जिनके अंत का वर्ण समान होता है। खाना पाना, सोना रोना, ठीक है, करेक्ट। यहाँ तक समझ में आए? अगर क्लास पसंद आ रही और मेरी मेहनत आपको लग रही है तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूले। जितना हो सके शेयर करें। इस बार आप एग्जाम देने जाएंगे तो आपको दोनों क्लासेस के बारे में, Shalini Classes और क्लासेस बाय शालिनी दोनों के बारे में बच्चों को ज़रूर से ज़रूर, क्योंकि आपकी छोटी छोटी वो जो मेहनत है ना वो मेरे लिए काफ़ी रंग लाएगी और मैं बहुत खुश भी होंगी। आप एक मुझे अच्छा गिफ्ट दोगे, ठीक है। आगे बढ़ जाओ, अठारहवां देखते हैं, अनुस्वार और अनुनासिक ध्वनियों में क्या अंतर होता है। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि अनुस्वार वे व्यंजन होते हैं जो स्वर के बाद आते हैं। अनुस्वार की ध्वनियाँ नाक से निकलती हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद अनुनासिक वे स्वर होते हैं जिनकी, जिनमें मुंह से अधिक और नाक से कम ध्वनि निकलती है। चांद, ठीक है, चांद बोल के देखिए, चांद, इस तरीके से। तो ये अनुस्वार और अनुनासिक की ध्वनियों में छोटे छोटे से अंतर हैं जो मैंने आपको यहाँ पर बताए, और इसी के साथ आपके अट्ठारह प्रश्न होते हैं ख़त्म, और आपके 2022 के हिंदी का पेपर जो डीएलएड का है वो होता है ख़त्म। तो मुझे उम्मीद है कि कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। कोशिश करिए कि पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए। कोई दिक्कत होती है तो आप मुझे शेयर कर सकते हैं। हम जितना हो सके उतनी आपके सोल्यूशन लाने की कोशिश करेंगे और बेस्ट से बेस्ट आपको चीज़ एग्जाम से पहले प्रोवाइड करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट में, तब तक के लिए take care, bye bye, see you soon, best of luck.